Hello everyone, Institute of Mathematical Analysis में आप सभी का स्वागत है। लास्ट लेक्चर में मैंने आपको बताया है Topology और टोपोलॉजिकल स्पेसेस के बारे में, और आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं एक बहुत ही इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल Topological Space का और Topology का, और जो कि है Indiscrete Topology या ट्रिवियल Topology। तो बेसिकली Indiscrete Topology क्या होता है, Indiscrete Topological Spaces क्या होते हैं, ये आज हम बहुत ही डिटेल में समझेंगे और उसका प्रूफ करेंगे। तो अगर आपको कोई भी डाउट होता है Indiscrete Topology से रिलेटेड तो ये लेक्चर आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। और साथ ही साथ अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूलिएगा। तो बिना टाइम वेस्ट के स्टार्ट करते हैं आज इस, आज के इस लेक्चर को। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं लिखा हुआ है द Indiscrete Topology. इसका सबसे पहले मैंने स्टेटमेंट लिखा हुआ है कि आखिर Indiscrete Topology या फिर Indiscrete Topological Space होता क्या है। तो सबसे पहले समझते हैं इसमें क्या है, let x be any set. अब इसमें हम सबसे पहले क्या ले रहे हैं, जैसे Topology की डेफिनेशन क्या थी, टोपोलॉजिकल स्पेसेस की डेफिनेशन क्या थी। सबसे पहले हम एक सेट लेते थे और फिर हम एक टाउ डिफाइन करते थे। टाउ क्या होता था, सबसेट का, वो जो हम सेट ले रहे हैं उसके सबसेट का कलेक्शन था। चाहे या तो वो कुछ सबसेट का कलेक्शन हो जाए या तो पूरे सबसेट का कलेक्शन हो जाए, कोई फर्क नहीं पड़ता। अब देखिए यहाँ पे हम सबसे पहले क्या ले रहे हैं, let x be any set. हमारे पास एक सेट होना चाहिए, तो हम ले रहे हैं एक्स को एक सेट के रूप में। तो यहाँ पे लिखा हुआ let x be any set and tau is equal to phi n x. Tau क्या है, set of subset of x होता है, एक्स के सबसेट का कलेक्शन। अब उसमें आप चाहे जितने भी सबसेट ले सकते हैं, जितने भी सबसेट आपका मन करे, आप एक सबसेट लीजिए, दो सबसेट लीजिए, तीन सबसेट लीजिए, जितने पॉसिबल सबसेट है उतने पॉसिबल सबसेट लीजिए, ये आपके चॉइस पे डिपेंड है। तो यहाँ पे टाउ किस तरह से डिफाइन किया जा रहा है, एक तो इसमें फाई लिया जा रहा है और दूसरा पूरा का पूरा स्पेस एक्स लिया जा रहा है। तो इस टाउ में सिर्फ और सिर्फ दो मेंबर हैं, एक है फाई और दूसरा है एक्स। अब आगे देखते हैं, then tau forms a topology on X known as indiscrete topology. अगर कोई सेट हम एक्स ले रहे हैं, एक्स कोई भी सेट है और टाउ में सिर्फ दो एलिमेंट है, एक है फाई और दूसरा है एक्स, तो ये जो टाउ है इस सेट एक्स पे Topology का फॉर्मेशन कर देगा और उस Topology को हम कहेंगे क्या, Indiscrete Topology या ट्रिवियल Topology। अब ट्रिवियल क्यों कह रहे हैं ये मैं आपको आगे बताऊंगा। और साथ ही साथ जब टाउ इस एक्स पे Topology बन गया, ये जो टाउ है इस एक्स पे Topology जब वो बना दिया, तो एक्स टाउ को हम क्या कहेंगे, एक Topological Space कहेंगे। और उस Topological Space का एक स्पेसिफिक नाम होता है, उसे कहते हैं Indiscrete Topological Space। समझिएगा, इसे यहाँ पे लिखा हुआ है X tau is called indiscrete topological space.
मैं फिर से बता रहा हूँ, सबसे पहले हम क्या ले रहे हैं, एक सेट एक्स ले रहे हैं। एक्स चाहे एम्प्टी हो चाहे नॉन एम्प्टी हो कोई फर्क नहीं पड़ता, सिर्फ इतना लिखा है let x be any set. और टाउ क्या ले रहे हैं, टाउ में सिर्फ दो एलिमेंट हैं, एक फाई और दूसरा एक्स, ठीक है। अब इसके आगे हम देखेंगे कि ये जो टाउ है ये एक्स पे topology का फॉर्मेशन कर दे रहा है और उसी topology को हम कह रहे हैं indiscrete topology या ट्रिवियल topology. और एक्स टाउ को अगर हम एक पेयर में लिख देंगे तो हम क्या कहेंगे उसे, indiscrete topological space. अब इसका हम प्रूफ डिस्कस करते हैं। प्रूफ क्या है, सबसे पहले मैंने क्या लिया है, एक सेट लिया है। तो यहाँ पे माना हुआ है let x be any set, x यहाँ पे गिवन भी हुआ है, तो मैंने एक्स को एक सेट माना है, ये एनी सेट है, कोई भी सेट है। And tau is equal to phi and x, tau में सिर्फ दो एलिमेंट हैं, एक है फाई और दूसरा है एक्स। अब इसके आगे देखते हैं, अगर इस टाउ को इस एक्स पे topology का फॉर्मेशन करना होगा तो इसे तीन प्रॉपर्टी को सेटिस्फाई करना होगा, जैसे कि मैंने आपको प्रीवियस लेक्चर में बताया हुआ है। तो सबसे पहली प्रॉपर्टी क्या है कि फाई और एक्स टाउ का मेंबर होना चाहिए। एम्प्टी सेट और पूरा स्पेस, एम्प्टी सेट और पूरा स्पेस उस टाउ का मेंबर होना चाहिए। इसका मतलब ये है कि एम्प्टी सेट और पूरा स्पेस ओपन सेट होना चाहिए, क्योंकि टाउ के मेंबर्स को ही हम कहते हैं ओपन सेट। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं clearly phi belongs to tau and x belongs to tau. Phi भी टाउ का मेंबर है और एक्स भी टाउ का मेंबर है। तो पहली कंडीशन तो ऑब्वियसली सेटिस्फाई हो गई, क्योंकि पहली कंडीशन में बस हमें यही दिखाना था कि फाई और एक्स दोनों ही टाउ का मेंबर है और टाउ में सिर्फ दो ही एलिमेंट ही है, एक है फाई और दूसरा एक्स। तो पहली कंडीशन तो ऑब्वियसली सेटिस्फाई हो रही है। अब सेकंड कंडीशन देखते हैं। सेकंड कंडीशन में हम क्या चेक करते थे कि दो ओपन सेट का इंटरसेक्शन भी एक ओपन सेट ही होगा। इसका मतलब कि कोई भी दो मेंबर हम ले लें टाउ का, अगर उन दोनों का इंटरसेक्शन करें तो जो रिजल्टेंट सेट आएगा वो भी टाउ का ही मेंबर होना चाहिए। अगर टाउ का मेंबर हो रहा है तो सेकंड कंडीशन सेटिस्फाइड है, अदरवाइज सेकंड कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं है। तो यहाँ पे हमें करना क्या है, दो ओपन सेट का इंटरसेक्शन करना है। ओपन सेट क्या होता है, टाउ के मेंबर्स को ही हम ओपन सेट कहते हैं, यानी यहाँ पे फाई और एक्स दोनों ही क्या है, ओपन सेट है। अब देखिए हमें करना क्या है इसमें कि दो ओपन सेट का इंटरसेक्शन लेना है। तो जब हमें दो ओपन सेट का इंटरसेक्शन लेना है तो हमारे पास एक ही चॉइस ही है, हम इस फाई और एक्स का इंटरसेक्शन ले लें और कोई हमारे पास कॉम्बिनेशन बनेगा ही नहीं, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ दो ही सेट हैं और इंटरसेक्शन लेने के लिए हमें दो या दो से ज़्यादा सेट्स की आवश्यकता पड़ती है। तो यहाँ पे चूंकि यहाँ पे सिर्फ दो सेट है तो इन्हीं दो का हम इंटरसेक्शन लेंगे और कोई पेयर हमारे पास पॉसिबल ही नहीं है इंटरसेक्शन लेने के लिए। तो हम किए क्या है, since phi and x belongs to tau, therefore phi intersection x, phi और एक्स का मैंने क्या कर दिया, इंटरसेक्शन ले लिया, क्योंकि यहाँ पे सिर्फ दो एलिमेंट है और अगर हमें इंटरसेक्शन लेना है तो इन्हीं दो का इंटरसेक्शन लेना पड़ेगा। तो फाई इंटरसेक्शन एक्स क्या हो जाएगा, फाई हो जाएगा, क्योंकि फाई से किसी भी सेट का अगर हम इंटरसेक्शन ले लें तो रिजल्टेंट फाई ही आएगा।
तो ये फाई आया और फाई हम देख चुके हैं कि फाई टाउ का मेंबर है, यहाँ से भी आप देख सकते हैं और फर्स्ट कंडीशन से भी यहाँ देख सकते हैं, फाई जो है वो टाउ का मेंबर हो जा रहा है। तो हमारे पास ये रिजल्ट आ रहा है कि हम दो, किसी भी दो ओपन सेट को ले लें और उन दोनों का इंटरसेक्शन कर लें तो रिजल्टेंट भी हमारा एक ओपन सेट ही आ रहा है। ये हमें एक रिजल्ट मिला। अब देखिए ये रिजल्ट मिला तो मैंने यहाँ पे लिखा क्या है, hence the intersection of two open set is open, यानी सेकंड कंडीशन भी सेटिस्फाइड है। फर्स्ट कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गई और सेकंड कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गई। सेकंड कंडीशन क्यों सेटिस्फाई हो गई? क्योंकि हमें यहाँ पे किसी भी दो सेट का इंटरसेक्शन लेना था, किसी भी दो सेट का इंटरसेक्शन लेना था। और जब हम इंटरसेक्शन लेंगे तो एटलीस्ट दो सेट तो हमें चाहिए ही इंटरसेक्शन लेने के लिए, और यहाँ पे टाउ में सिर्फ और सिर्फ दो एलिमेंट ही हैं, दो ही सेट हैं ही, दो ही सेट हैं, तो इन्हीं दो का हम इंटरसेक्शन लेंगे। तो मैंने इन दोनों का इंटरसेक्शन ले लिया और दिखा दिया कि रिजल्टेंट फाई आ रहा है और फाई भी टाउ का मेंबर है, तो दो ओपन सेट का इंटरसेक्शन भी एक ओपन सेट ही आ गया और सेकंड कंडीशन हमारा सेटिस्फाई हो गया। अब हम थर्ड कंडीशन को देखते हैं। थर्ड कंडीशन में क्या था? थर्ड कंडीशन में ये था कि हम चाहे फाइनाइट सेट का यूनियन कर लें या इनफाइनाइट सेट का यूनियन कर लें, थर्ड प्रॉपर्टी हमारी ये थी कि the arbitrary collection of open sets, अगर हम arbitrary collection of open sets का यूनियन कर लें तो भी हमारा जो रिजल्टेंट है वो भी एक ओपन सेट ही है। इसका मतलब ये है कि टाउ में जितने भी मेंबर्स हैं हम किसी का भी यूनियन कर लें, किसी दो का यूनियन कर लें, किसी तीन का यूनियन कर लें, किसी चार का यूनियन कर लें या इनफाइनाइट नंबर्स ऑफ सेट्स का यूनियन कर लें, हमारा रिजल्टेंट भी टाउ का मेंबर ही होना चाहिए। ये कंडीशन है थर्ड कंडीशन। अगर टाउ में मिल रहा है तो थर्ड कंडीशन सेटिस्फाइड है और नहीं मिल रहा है तो थर्ड कंडीशन सेटिस्फाइड नहीं है। तो यहाँ से हम देख रहे हैं हमें करना का है, यूनियन करना है, हमें यूनियन करना है और यूनियन करने के लिए हमारे पास दो सेट की आवश्यकता होती है और इस टाउ में सिर्फ और सिर्फ दो ही सेट हैं, तो हम इन्हीं दोनों का यूनियन करेंगे और कोई कॉम्बिनेशन हमारे पास पॉसिबल ही नहीं है यूनियन करने के लिए। तो मैंने यहाँ पे लिखा क्या है, since phi and x belongs to tau, therefore मैंने क्या कर लिया, इन दोनों का ही यूनियन कर लिया, क्योंकि और कोई कॉम्बिनेशन हमारे पास पॉसिबल ही नहीं है और कोई पेयर हमें मिलेगा ही नहीं जिसका हम यूनियन कर सके। तो फाई यूनियन एक्स क्या हो जाएगा, एक्स हो जाएगा, और ये एक्स क्या है, टाउ का मेंबर है। अब देखिए फाई यूनियन एक्स एक्स हो रहा है, एक्स क्यों हो रहा है, क्योंकि एक्स फाई से बड़ा सेट है और यूनियन में हमेशा बड़ा वाला सेट आता है। तो ये एक्स हो गया और एक्स आप क्लियरली देख सकते हैं एक्स टाउ का मेंबर है, या फिर आप फर्स्ट कंडीशन से देख सकते हैं कि एक्स टाउ का मेंबर है। तो यहाँ से भी हमें क्या पता चल रहा है, hence the union of both the open set is again open. समझिएगा, यहाँ जो थर्ड कंडीशन है union of both the open set is again open, इसका मतलब क्या है, जो थर्ड कंडीशन है वो भी सेटिस्फाइड है।
फर्स्ट कंडीशन क्या था, फाई और एक्स दोनों ही टाउ का मेंबर होना चाहिए, सेटिस्फाइड है। सेकंड कंडीशन क्या था कि किसी भी दो ओपन सेट को ले लें, उन दोनों का इंटरसेक्शन भी एक ओपन सेट होना चाहिए, और चूंकि यहाँ पे सिर्फ, सिर्फ और सिर्फ दो ओपन सेट है तो इन्हीं दोनों का इंटरसेक्शन लेंगे, और रिजल्टेंट हमारा फाई आ रहा है और फाई फिर से टाउ में, टाउ का मेंबर है, तो हमारा सेकंड कंडीशन भी सेटिस्फाइड है। अब थर्ड कंडीशन में क्या था, हमें यूनियन लेना था। अब यूनियन लेने के लिए हमें एटलीस्ट दो सेट चाहिए और टाउ में सिर्फ दो सेट है ही, तो हम इन दोनों का यूनियन कर लिए हैं और दिखा दिए कि यूनियन एक्स के इक्वल आ गया और एक्स भी टाउ का मेंबर है, तो हमारा थर्ड कंडीशन भी सेटिस्फाई हो गया। तो overall T one, T two, three, T three तीनों की तीनों कंडीशन सेटिस्फाई हो रही हैं, और इस वजह से, इस वजह से ये जो टाउ है इस एक्स पे topology का फॉर्मेशन कर दिया। और इस topology को चूंकि देखिए यहाँ पे हम टाउ को क्या कर रहे हैं, एक रेस्ट्रिक्ट कर दे रहे हैं, टाउ में सिर्फ दो दो एलिमेंट होने चाहिए, एक फाई और दूसरा एक्स। टाउ में सिर्फ और सिर्फ दो एलिमेंट है यहाँ पे, एक, एक फाई और दूसरा एक्स, तो हम इसे नाम दे रहे हैं Indiscrete Topology या ट्रिवियल topology. ट्रिवियल इसीलिए ले रहे हैं कि फाई और एक्स किसी भी टोपोलॉजिकल स्पेस में होना ही चाहिए, क्योंकि फर्स्ट कंडीशन क्या है, फाई बिलोंग्स टू टाउ और एक्स बिलोंग्स टू टाउ। ये हर एक टोपोलॉजिकल स्पेस में कॉमन कंडीशन है, ये कंडीशन हर टोपोलॉजिकल स्पेस सेटिस्फाई करेगा। अब क्यों करेगा? अब देखिए इससे छोटा टोपोलॉजिकल स्पेस पॉसिबल ही नहीं है। ये जो टोपोलॉजिकल स्पेस है ये अपने, ये जितने भी पॉसिबल टोपोलॉजिकल स्पेस है सबका सबसेट हो सकता है, क्योंकि ये टाउ जितने भी, जैसे ये एक्स है कोई भी सेट है तो इस पे जरूरी नहीं है कि सिर्फ यही टाउ रहे, एक सेट पे हम ढेर सारे topology, topology का फॉर्मेशन कर सकते हैं। और जब हम ढेर सारे टोपोलॉजीज का फॉर्मेशन कर देंगे तो जब हम उन सारे के सारे टोपोलॉजीज को कंपेयर करेंगे तो ये टाउ जो है ये सबसे छोटा topology हो जाएगा। और सबसे छोटा topology क्यों हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट कंडीशन क्या है, किसी भी टोपोलॉजिकल स्पेस का फर्स्ट कंडीशन क्या होता है, फाई और एक्स दोनों ही टाउ का मेंबर होना चाहिए। इसका मतलब कि टाउ में एटलीस्ट दो मेंबर तो होने ही चाहिए, एक फाई और दूसरा एक्स। देखिए मैं यहाँ बात कर रहा हूँ जब एक्स एक नॉन एम्प्टी सेट ले, अगर हम एक्स एक नॉन एम्प्टी सेट कंसीडर कर लें तब इस टाउ में एटलीस्ट दो एलिमेंट तो होने ही चाहिए, एक होना चाहिए फाई और दूसरा होना चाहिए एक्स। अगर एक्स एक नॉन एम्प्टी सेट है और एक्स पे जितने भी पॉसिबल टोपोलॉजीज हैं उन सब में ये वाला जो टाउ होगा वो उन सारे टोपोलॉजीज में सबसे छोटा वाला topology होगा, इसलिए हम इसे ट्रिवियल topology भी कह रहे हैं। तो इसे हम Indiscrete Topology या ट्रिवियल topology भी कहते हैं और एक्स टाउ को हम कहते हैं Indiscrete topology, topological space. तो ये हमारा आज का लेक्चर था।
अब इसका मतलब ये है कि अगर हम x कोई भी सेट ले लें, मान लीजिए x हम लेके लेके आ रहे हैं, x हम ले रहे हैं a b c, ये हमारा x है। X का कैरेक्टरिस्टिक हमें नहीं पता है, x हम कुछ भी सेट ले ले सकते ले सकते हैं। अब मान लीजिए x की वैल्यू हम क्या कर लेते हैं, पूरा r ही ले लेते हैं, तो इसमें क्या दिक्कत है। या फिर x की वैल्यू हम क्लोज इंटरवल ज़ीरो वन ले लें, इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं है। X कोई भी सेट हो सकता है। अब एक x अगर कोई भी सेट हो सकता है, अगर टाउ में सिर्फ फाई और x है तो x क्या है उससे फर्क नहीं पड़ता। अगर आप देख रहे हैं कि टाउ में सिर्फ दो मेंबर है, एक है फाई और दूसरा x, तो ये Indiscrete Topology है। और जितनी भी प्रॉपर्टीज जितनी भी प्रॉपर्टीज इस Indiscrete Topology के पास होंगी वो सारे के सारे इस Topological Space में रखे जा सकते हैं। तो हमें Indiscrete Topology में कुछ नहीं देखना है, हमें बस टाउ देखना है। टाउ में अगर दो मेंबर है फाई और एक्स, तो हम क्लियरली कह देंगे कि ये topology एक Indiscrete Topology है। बाकी और भी ढेर सारे टोपोलॉजीज होते हैं, जैसे ज़रूरी नहीं है कि टाउ की टाउ में सिर्फ दो मेंबर हो, दो से ज़्यादा भी हो सकते हैं, इनफाइनाइट भी हो सकते हैं, लेकिन अगर दो हो तो वो Indiscrete Topology है। लेकिन अगर x is equal to phi हो गया, अगर हमारे पास x is equal to phi हो गया, क्योंकि यहाँ पे x क्या है, कोई भी सेट है, x is any set, तो x any set है। यहाँ तो ऐसा कहीं नहीं लिखा है कि x एक नॉन एम्प्टी सेट है। X अगर फाई हो गया, यानी x एक एम्प्टी सेट हो गया, तो इस केस में टाउ क्या हो जाएगा, इस इस केस में टाउ फाई और x लेने के बजाय x क्या, x भी फाई हो गया, x भी फाई हो गया, और फाई और फाई को आप सिंगलटन फाई लिख सकते हैं। तो इस केस में topology का फॉर्मेशन ये सिंगलटन फाई ही कर देगा। तो जितनी भी पॉसिबल टोपोलॉजीज हैं, हम किसी भी सेट पे ढेर सारे नंबर ऑफ टोपोलॉजीज का फॉर्मेशन कर सकते हैं। उन सारे टोपोलॉजीज में जो सबसे छोटा वाला topology होगा वो होगा Indiscrete Topology. ये मैं आपको कंपैरिजन ऑफ टोपोलॉजीज में बताऊंगा भी। तो फिलहाल के लिए ये हमारा आज का लेक्चर था Indiscrete Topology या ट्रिवियल Topology. ये इसका स्टेटमेंट, ये इसका प्रूफ। तो होप आप लोगों को लेक्चर समझ में आया होगा। अगर आपको कोई भी डाउट होता है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। और अगर आपको ये लेक्चर पसंद आता है तो इस लेक्चर को लाइक करें, share करें, और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe करना ना भूलें। तो अपने नेक्स्ट लेक्चर में हम डिस्कस करेंगे डिस्क्रीट Topology के बारे में। तो डिस्क्रीट Topology क्या होता है, उसका स्टेटमेंट और उसका प्रूफ हम बहुत ही डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Have a nice day.